Hello everyone, welcome to all of you in Exaamguru. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Airforce X and Y group exam 2023 के लिए इंग्लिश का एक कंप्लीट मॉक टेस्ट सॉल्व करने वाले हैं। यह मॉक टेस्ट बिल्कुल आपके एग्जाम के पैटर्न पर बेस्ड है और ऐसे ही क्वेश्चन आपको आने वाले परीक्षा में भी देखने को मिलेगा। सो गाइज, इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखें और हमारे साथ आप भी इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करते चलना। वीडियो के लास्ट में कमेंट करके बताना कि आपने टोटल कितने क्वेश्चन सही किए हैं, जिससे कि बाकी सारे स्टूडेंट भी कंपेयर कर पाएँ कि वे इस मॉक टेस्ट में क्या स्कोर पार कर पाए हैं और बाकी सारे कैंडिडेट से वे कितने आगे हैं या फिर कितने अभी पीछे हैं। इसके साथ ही दोस्तों, मैं आज के इस मॉक टेस्ट का पीडीएफ अपने टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा। जिन लोगों ने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, लिंक दिया गया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर क्लिक करके आप सभी लोग ज्वाइन कर लें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम स्पेंड ना करते हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन से फोर तक पैसेज वाले क्वेश्चंस हैं जिसे हम लास्ट में देखेंगे। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव से। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि find out the incorrect part of the following sentence. Hard had he thrown the ball when it fell on the ground. एक सेंटेंस दिया गया है, आपको बताना है कि इस सेंटेंस के किस पार्ट में एरर है, और अगर आपको किसी भी पार्ट में एरर नहीं लगता है तो फिर आप यहाँ से नो एरर सेलेक्ट कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आपका हार्ड और वेन, ये दोनों वर्ड यूज किया गया है ना, दोनों ही गलत है। एक्चुअली में यहाँ पर इसका कोरिलेशन होता है हार्डली और वेन का, ठीक है। तो यहाँ पर आप हार्ड को हार्डली में कन्वर्ट कर दो, तब आपका सेंटेंस पूरी तरह से करेक्ट होगा, यानी कि इस क्वेश्चन का पार्ट वन करेक्ट आंसर है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवेंथ में कह रहा है कि rearrange the following word phrases to make meaningful sentences. आपको यहाँ पर इसे सही वे में अरेंज करके एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। To bed early, to wake, he goes up early. देखिए दोस्तों, इसका जब आप सेंटेंस बनाओगे तो सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, इसके साथ वर्ब आएगा, फिर आपका इन्फिनेटिव आएगा और लास्ट में आपका ऑब्जेक्ट आ जाएगा, या फिर एडवर्ब दिया गया है तो एडवर्ब आएगा। तो सब्जेक्ट हमारा क्या हो जाएगा, इसमें सब्जेक्ट हो जाएगा ही गोज, ठीक है, यानी कि सी पार्ट हमारा सब्जेक्ट है। फिर इसके बाद अगला पार्ट यहाँ पर आएगा टू बेड अर्ली। वो कहाँ जाता है? बेड पर अर्ली। किस लिए जाता है बेड पर early? To wake up early, यानी कि सी ए बी डी इसका करेक्ट कॉम्बिनेशन होगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद next question number seventh, the best experience teacher is. इन चारों पार्ट को आपको अरेंज करना है। तो अरेंज करने के बाद देखिए क्या होगा यहाँ पर। यहाँ पर सबसे पहले आपका नाउन आएगा सब्जेक्ट के रूप में, इसके बाद आपका वर्ब, फिर एडजेक्टिव और फिर आपका नाउन आएगा। तो देखिए क्या हो जाएगा, सेंटेंस आपका होगा एक्सपीरियंस, यहाँ पर आपका इसके बाद क्या आ जाएगा वर्ब, तो वर्ब आपका इज हो गया। Experience is the best teacher, यानी कि जो अनुभव है वो सबसे अच्छा शिक्षक होता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। करेक्ट अरेंजमेंट है बी डी ए सी।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है, fill in the blank with appropriate verb. Last week I dash netball. दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका जो सेंटेंस है ना वो पास्ट सिंपल टेंस का है, क्योंकि बात क्या हो रही है, लास्ट वीक यानी कि पिछले सप्ताह हमने नेटबॉल खेला था। तो यहाँ पर हम क्या यूज करेंगे, इसमें यूज करेंगे, देखिए आपका ऑप्शन, एक सेकेंड, एक्चुअली मैं यहाँ पर ऑप्शन हाइड हो चुका है, इसमें आया नहीं है, तो मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। नाइन्थ क्वेश्चन में क्या आएगा आपका, यहाँ एट्थ क्वेश्चन में, तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों आपका एट्थ क्वेश्चन में जो खाली स्थान की जगह पर आने वाला वर्ड है वो प्लेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, played. Last week I played netball, यानी कि लास्ट वीक मैंने नेटबॉल खेला। नाइन्थ क्वेश्चन है, sugar is sweet but a lemon is, और यहाँ पर आपको खाली स्थान फिल करना है। तो देखिए जैसे शुगर क्या होता है, स्वीट होता है ना, उसी तरह से लेमन क्या होगा, स्वीट का जस्ट अपोजिट यहाँ पर सॉल्टी हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है दस number, dash will have to be paid for buying this item. इस आइटम को खरीदने के लिए क्या पे करना होगा, half a rupees. Option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। सॉरी यहाँ पर ऑप्शन बी होगा, हाफ अ रुपी। रुपी जब भी आप यहाँ पर यूज करोगे ना तो आपके सिंगुलर फॉर्म में होंगे, प्लूरल में यहाँ पर नहीं होंगे, क्योंकि हाफ अ रुपी की बात की जा रही है, आधे रुपए की बात की जा रही है, ना कि एक से ज़्यादा की। अगर एक से ज़्यादा यहाँ पर बात हो रही होती तब आपको यहाँ पर प्लूरल फिल यूज करना पड़ता। इसके बाद अगला क्वेश्चन है ग्यारह number, take anything dash you want. तो देखिए इलेवेंथ क्वेश्चन में दैट का यूज किया जाएगा। अब दोस्तों बहुत सारे लोग यहाँ पर दैट और विच में कंफ्यूज हो रहे होंगे कि दैट की जगह पर विच का यूज क्यों नहीं किया गया। तो देखिए विच का यूज किया जाता है दोस्तों जब वस्तुओं में से किसी एक या फिर एक के अधिक के लिए संदर्भ किया जा रहा हो, लेकिन दैट का यूज किया जाता है किसी भी वस्तु विशेष या फिर व्यक्ति विशेष के लिए। तो आपको क्या कहा जा रहा है कि कोई एक ले लो उसमें से, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, किसी एक व्यक्ति विशेष या फिर वस्तु विशेष की बात हो रही है ना, तो दैट का यूज करेंगे। वहीं पर आपका विच का यूज कैसे होता, तो यहाँ पर विच ऐसे आता, टेक विच यू लाइक, यानी कि तुम्हें जो जो पसंद है उसे ले लो। ऐसे कंडीशन में हम विच का यूज करेंगे, यहाँ पर हमें दैट का यूज करना होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है बारह number, give me dash rice. Rice एक अनकाउंटेबल नाउन है, तो यहाँ पर हम सम का यूज करेंगे, यानी कि ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, what dash fine idea it is. यहाँ पर आपको करेक्ट आर्टिकल यूज करना है। तो फाइन आपका क्या है, फाइन एफ से स्टार्ट हो रहा है जो कि एक कॉन्सोनेंट है, तो इसके पहले हम ए आर्टिकल का यूज करेंगे, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है question number fourteen, she is the dash of all my friends. यहाँ पर देखो दोस्तों क्या यूज किया जाएगा, फोर्टीन्थ क्वेश्चन में दोस्तों आपका सुपरलेटिव डिग्री का यूज आएगा ना, क्योंकि जब भी आपका द के साथ सेंटेंस स्टार्ट हो रहा हो तो इसके आगे हम सुपरलेटिव डिग्री लगाते हैं। और दोस्तों यहाँ पर हमें टॉल वर्ड का यूज करना है क्योंकि लंबाई का बात की जा रहा है, और टॉल का सुपरलेटिव क्या हो जाएगा, इसका सुपरलेटिव हो जाता है टॉलेस्ट, यानी कि ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
वही दोस्तों अगर यहाँ पर दो को कंपेयर किया जाता तब टॉलर वर्ड का यूज किया जाता, क्योंकि टॉलर एक कंपैरेटिव डिग्री के अंतर्गत आता है, तो इस चीज का आप लोग ध्यान रखना। नेक्स्ट है question number fifteenth, I dash not meet him yesterday. Fifteenth question में क्या है, I dash not meet him yesterday. तो देखिए यहाँ पर फिफ्टींथ क्वेश्चन में यूज किया जाएगा, फिर से यहाँ पर भूतकाल की बात हो रही है तो ऑक्सिलरी वर्ब का हम यूज करेंगे, that means कि डीड का यूज करेंगे। तो बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस तरह के अरेंजमेंट में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, फिर यहाँ पर डिड या फिर did not आएगा और इसके साथ में वर्ब का पहला फॉर्म यूज किया जाता है। नेक्स्ट है question number sixteen, which word means nearly the same as abandon. आपको बताना है कि अबेंडन का सिमिलर वर्ड क्या होगा। तो दोस्तों अबेंडन का मतलब होता है त्याग कर देना किसी भी चीज का। इसके सिमिलर वर्ड हो जाएंगे option number A forsake. Forsake का मतलब होता है भूल जाना। सी ऑप्शन है चेरिस। चेरिस का मतलब होता है दोस्तों किसी भी चीज को संजोग कर रखना या फिर सावधानी पूर्वक देखभाल करना। इनलार्ज का मतलब होता है बहुत ही बड़ा करना या फिर किसी भी चीज को बढ़ाना। सेवेंटींथ क्वेश्चन है, which word is the opposite of widely. Widely का आपको अपोजिट बताना है। तो वाइडली का मतलब है दोस्तों व्यापक रूप से या फिर दूर दूर तक फैला हुआ। इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा नैरोली, जिसका मतलब होता है संकीर्णता, यानी कि डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। एटीन्थ क्वेश्चन है, a group of lions is called. Lion के ग्रुप को हम क्या कहते हैं? इसे कहते हैं प्राइड, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, what is the feminine gender of lord. Lord का आपको फेमिनिन जेंडर बताना है, तो यह हो जाएगा दोस्तों आपकी लेडी, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है twenty number, choose the word which means the opposite of conflict. आपको बताना है कि कॉन्फ्लिक्ट का अपोजिट वर्ड क्या हो जाएगा। दोस्तों कॉन्फ्लिक्ट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है वाद विवाद, तो इसके जस्ट अपोजिट हो जाएंगे option number A agreement. Agreement का मतलब होता है दो लोगों के बीच में समझौता हो जाना। अब चलिए दोस्तों लास्ट में हम पैसेज वाले क्वेश्चंस को भी देख लेते हैं। तो ये रहा आप सभी के सामने पैसेज ओपन है, आप वीडियो को रोक रोक करके एक बार पैसेज को पढ़ लीजिए। ये इसका फर्स्ट पैराग्राफ है, आप इसे एक बार पढ़ लो पहले, फिर इसके बाद आपका नीचे का सेकंड पैराग्राफ है, इसे आप एक बार कवर कर लो। आफ्टर देन यहाँ पर आपका तीसरा पार्ट है। तो अब आपने तीनों पार्ट पढ़ लिया, चलिए अब इसके क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि how many years does it take now for the number of people on the earth to double. यहाँ पर यह कहा गया है कि अब यानी कि वर्तमान समय में अर्थ पर जो पीपल की संख्या है, लोगों की संख्या है, उसे डबल होने में कितना टाइम लग रहा है। तो इसके लिए देखिए आपको पैराग्राफ का फर्स्ट लाइन देखना होगा। यहाँ पर देखिए, earth dwellers and the number of doubles about every thirty five years, यानी कि प्रत्येक पैंतीस वर्ष पर अब जो आपका पॉपुलेशन है वो डबल होने लग रहा है। ऑप्शन ए फर्स्ट क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है, what changes have been made by man on the earth, यानी कि मनुष्यों के द्वारा पृथ्वी पर क्या-क्या बदलाव किए गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर फॉरेस्ट जो है वो क्लियर कर दिया गया है। Mountains have been moved for roads and cities, जो भी आपके पहाड़ वगैरह थे उसे सिटीज और रोड्स बनाने के लिए हटा दिया जा रहा है। And rivers, valleys and the sea have been disturbed, यानी कि जो भी आपके रिवर्स वैलीज वगैरह है वो सारी की सारी चीज़ें डिस्टर्ब हो चुकी है। यानी कि दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, ऑल ऑफ दीज। तीसरा क्वेश्चन है, what did the man not realise when a dam was built across the river Nile. जब नील नदी के ऊपर में डैम बन रहा था तो मनुष्य ने उसमें क्या रियलाइज नहीं किया। दोस्तों अगर आप पैसेज का लास्ट वाला पैराग्राफ पढ़ोगे तो वहां पर आपको दिखेगा कि फार्मर्स क्रॉप वुड सफर, यानी कि जब वहां पर डैम बन रहा था तो मनुष्यों ने यह नहीं सोचा कि यहाँ पर आसपास रहने वाले किसानों की जो फसलें हैं उस पर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। और फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पर है दोस्तों, in which sea does the Nile pour its water, यानी कि जो नील नदी है वो अपना पानी कहाँ पर जाकर बहाती है, यह बहाता है दोस्तों द मेडिटेरेनियन सी में, यानी कि ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो ये था दोस्तों आज का आपका complete mock test. Video start करने से पहले दोस्तों आप सभी के लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पर ऑफर के तहत दोस्तों आपको एक ही दाम में Airforce का 1000 इंपॉर्टेंट जीके का पीडीएफ और इसके साथ साथ एसएससी जीडी के लिए 10,000 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जीके के टॉपिक वाइज पीडीएफ आपको मिल रहे हैं Ebook के फॉर्मेट में। और दोस्तों अगर आप इन दोनों Ebook को पढ़ लेते हो तो आपको Airforce एंड एसएससी जीडी एग्जाम में कहीं से भी और कुछ पढ़कर जाने की जरूरत नहीं रहेगी। अगर आप इस Ebook को परचेज करना चाहते हो तो आप इंस्टा मोजो से डायरेक्ट परचेज कर लेना, मैंने लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आपके ईमेल पर Ebook डाउनलोड करने का लिंक चला जाएगा। या फिर आप मुझे व्हाट्सएप पर पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेजो, वहाँ पर भी मैं आप सभी के साथ Ebook शेयर कर दूंगा। मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine four three double zero four two eight four eight. WhatsApp number मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, तो उस पर आप एक बार मैसेज कर लेना। सो गाइज फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। तो अगर आपको आज का मॉक टेस्ट पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें, और साथ ही दोस्तों आप कमेंट करके बता देना एक बार कि आज आपने टोटल कितने मार्क्स स्कोर किए हैं। मिलते हैं दोस्तों फिर से नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।